गुरु जी का खाल सा वाहे गुरु जी की फती नीदरलेंड विच रहन वाले गुरु सिख परमजी सिंग ने एक गोरी सिख दी अज यही कटना सांजी कीती जिसनों सुनके दूसे सारे हैरान रह जावोगी एक गोरी सिख दी कटना जिस विच ओ आपनी सिखी छड़न ही लग है ते पिछले पंदरा साला तो ओ नीदर लेंड दे बाहरी इलाकी विच रहें दे हन फारम तो कुछ ही दूर ते एक जंगल है पर उते आसपास काफी अबादी है मेरे देख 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 एक गोरा अमर्त शक के सिंग साज गिया असल विच ओ एक फोटोग्राफर असिस्टन्ट सी मेरी उसना जान पिशान होई ते मैं उसनू उस दे अमर्तारी होन दा कारण पुछय से नाड ऀक अज्जेही कल दस गया जिसनू सुनके मैं दंक रह गीया उस गोरे सिखन दस आ कि मैं एक दिन श्री हरमंदर साय विखे गया सी गया ता मैं उते फोटो लैंड ले इसी पर श्री गुरू रामदाफ जीरी किरपा हुई ते मैं उते अमर्त शाके सिंग साज़ गया मेरे दिल विच पहली वार ही सतकार उमर्ड पे आसी मैं होडी होडी सारा कुछ सिक्ख थे अमर्त शाके सेंग साज़ गया समा लंगे थे सब कुछ ठीक चाल रहा सी पर मेरे परवारवार्यानों मेरे अमर्ड शाकन तो प्रापलम सी पता नहीं क्योंनानों लगदा सी के में अमर्त रिहोन तो बाद सारा दिन पाठी करदा रहना हाँ ता कोई कामकार नहीं करदा जिस कारण पैसे भी का टक्वाँदा हाँ कुछ दिना बाद मेरे पिता जी बमार हो गए आखर तक ओ एही कहनते रहे कि तो अमरिचा के ठीक नहीं कीता पाठने तेन कुछ नहीं देना पैसा जरूरी है ओ अजहियां गलना करदे रहे शायद मेरे उत्ते उनादे गलना दा असर हो गया इस तो बाद मेरे नहीं लगण लगपया कि मैं अमरिचा के ठीक नहीं कीता क्योंकि मेरे प्रवार ने मेरे ते बहुत प्रेशर पाया होया सी आन्त मैं सिखे चड़न दा फैंसला कर लिया आन्त मेरे दोस्त ने मिन्नों किहा के जे तो सिखे चड़नी है ता क्योंना एक वार श्री दरबार साव जाके माफी मंग लमी मैं अवस्दी कालमान के श्री दरबार साव चला गया उस दिन मैं बहुत उदास्ते प्रिशान सी सिखे चड़न नो मान नहीं सी मन रहा मान वेचे वे विचार आ रही सी कि शायद कोई जवाब ही मल जावे मैं बाहर ही बैठा रहा अंदर नहीं गया मैं कीमू लएके गुरु साहव अग्गे जान दा राच दा समा सी मैं प्रकर्मा विचे ही पैगिया ताकि अमरत वेले सिवादार मेंनो उठा देन हले अख लगी ही सी के एक सिंग ने मेंनो उठा देता मैं एकदम ही उठ्या थे सिंग नो वेख्या सिंग काफी लंबा चोड़ा सी मैं किया कि चलो मैं प्रकर्मा दी सिवा करा देवा उस सिंग ने मनो किया कि तुसी मेरे नाड चलो गुरु साहिब ने बुलाया है मैं पुछ्या की कॉन्ड गुरु साहिब ते उसने जवाब देता कि शिरी गुरु रामदास जी महराज हैरानी ता इस गालदी से कि ओ सिंग इंगली शपूर रहा सी मैं उस दे नाड चल पियां देख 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 दे मेरे नाड कुछ होर सिंग भी आ गए मैं हले चले हैं ही सी कि मैं कबरा आ गयां जदो मेरे नाड एक शीर वी तोरना लगा मेरी समझ तो सब कुछ बाहर सी जदो मैं आगे गया था एक एलाही परकाश होया गुरु साहिब ने दर्चंद ते ते अब आज आई तो अंदर क्यों नहीं आया ते मैं किहा की गुरु साहिब जी मैं की मूँ लगे अंदर आउंदा आज मैं सिख्छ चड़न लगा हाँ अब आज आई तो वाही गुरु दा जाब करया कर कीर्थ करया कर ते वांट के शक्या कर गुरु नायनक साहिब जी आप ही नदर करनेगे असे बाहर आ गए ते मैं सिख्छ नो पुच्छा की इस शेर दा की मतलब है ते सिख्छ ने उत्तर दिता की इस दा तरे पिछले जनम नाड संबंध है तू पिछले जनम बेच एक सिख्छ सी ते तू इस शेर नो मार्या से जिस कारन इस दी जून अजाद होई ते आउन वाले समय विच एक शेर दिरी बहुत मज़द करेगा उना सिंगा ने मिनो देगदा प्रिशाद दिता थे ओ सिंग अलोब हो गए एननी गाल सी कि मिनो किसे ने जगा जिता ता सेवा चल रही सी हैरानी दी गाल सी कि एक सुपना सी पर जदो मैं देखिया थे मेरे हथा नो देगदा की उलगा होया सी मैंनो आज तक जिकीन नहीं हो रहा है कि ओ एक सुपना सी जा साच इस तो बाद मैं वापस नीधर लेंड आ गया मैं सिखी नहीं छटी ते कामो ते जोर देन लगा मुँ वेच वाहिगरू वाहिगरू दा जाप करना लगा महराज ने किर्पा कीती कामो बहुत वदिया हो गया परिवार नो भी तसली हो गई एक दिन मैं बास ते कुछ फोटोग्राफर दोस्ता नाल जंगल वेच फोटों लेंड ले गया वो मेरा बहुत ही वड़ा प्रोजेक्ट सी फोटों लेंडे होए असी बहुत अंदर आ गए सानो नहीं पता सी कि ओ खतरनाक जानवरादा जंगल है बिना सोचे समझे असी जंगल वेचे काफी अंदर आ गए इस तो बाद साथे उत्ते एक खतरनाक पालू ने हमला कीता पालू मेरे अलू वदन लगा मैंनो मेरी मौत सामने दिख रही सी मेरा कोई भी साथी मैंनो बचौन लही नहीं आया फिर अचानक एक शेर आदा है ते पालू ते हमला करदा है ते उसनो पजा आके बहुत दूर जंगल विच पे इज दनदा है सारे हैरान सी की ए शेर कितों आया पार मिनो सारा कुछ समझ लग गया की ए शेर कौन सी ते क्यूं आया सी मैं सारी कल परिवार दन दसी ते परिवार भी बहुत हैरान होया ते उन्हा ने किया कि जे तू आज सिख नहीं हुनता ता तू साठे विच नहीं हुना सी ते हुन सब कुछ ठीक चाल दिया है मैं इही समझ दा हा कि ए परमातमा दा एक इशारा सी जो मिनों शेर दरभार सा विखे मिलिया वाहि गुरू जी का खाल्चा वाहि गुरू जी की फति